गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके सामने Class12th के सिंटैक्स लेकर आया हूँ 2019 के ऑल सेट्स। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है he is most perfect gentleman. He is most perfect gentleman. इसमें आपको बताना है क्या गलती है, तो ध्यान रखना परफेक्ट का, परफेक्ट का सुपरलेशन नहीं हो सकता, यानी सुपरलेटिव डिग्री नहीं बन सकती है। तो यहाँ मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं होगा, मोर या मोस्ट का प्रयोग नहीं होगा। तो यहाँ सिंपली लिख देंगे आप a, he is a perfect gentleman. Clear. <clears throat> Second question है she came later than I expected. वह, अ, मेरी आशा से ज़्यादा लेट आई, मेरी, मेरी उम्मीद से ज़्यादा लेट आई। तो यहाँ later L A double T E R नहीं होगा, L A T E R होगा, L A T E R. ये लेटर का मतलब होता है बाद में, है ना, लेट की कंपैरेटिव डिग्री है। और ये जो लेटर लिखा हुआ है L A double T R, इसका मतलब होता है बाद वाला, क्रम में बाद वाला, है ना। अगला क्वेश्चन है Ram's brother's car has been stolen. Ram के भाई की कार चुरा ली गई है। तो देखो डबल अपस्ट्रोफी का यूज नहीं होता है, तो आप इसको लिखेंगे the car of, the car of Ram's brother, the car of Ram's brother, ऐसे लिखेंगे। ठीक है, has been stolen. When he awoke he, he asked, उसने पूछा where I where I was, was होगा यहाँ क्योंकि पूरा का पूरा टेंस <coughs> पास्ट में है, तो वाज का ही यूज होगा, इज आर एम का यूज नहीं होगा। क्लियर। फाइव वाला क्वेश्चन है if I was you, if I was you I would never do that. यदि मैं तुम होता, यदि मैं तुम होता तो मैं ऐसा कभी नहीं करता। तो यहाँ पर मैं तुम था नहीं, मैं तुम होता, कल्पना की जा रही है, तो कल्पना की जाए तो उस कंडीशन में वर का प्रयोग होता है, ना कि वाज का, है ना, चाहे आपका सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल सब्जेक्ट हो। ठीक है, क्लियर हुआ ना। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है the area of Delhi is bigger than Agra. Delhi का जो एरिया है, दिल्ली का जो एरिया है वो आगरा से बड़ा है, आगरा से बड़ा नहीं है, आगरा के एरिया से बड़ा है। तो यहाँ एरिया की तुलना एरिया से होगी, तो आप लिखेंगे the area of Delhi is bigger than, यहाँ पर डैश करके that of Agra, that of Agra, है ना, या द एरिया ऑफ आगरा। लेकिन द एरिया रिपीटेशन हो जाएगा, तो रिपीटेशन को अवॉइड करने के लिए आप एरिया के स्थान पर दैट का यूज़ करते हैं। ठीक है, और यहाँ अगर कोई प्लूरल नाउन होता है यहाँ पर तो फिर दोज लगाते, तो फिर क्या लगाते, दोज लगाते। ठीक है, mister P K Roy is a M P, a M P नहीं होगा, एन एम पी होगा, एन एम पी, क्योंकि एम एम ए ए आ रहा है ना, वोवल साउंड आ रहा है, तो इसलिए एन का यूज किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है why are you afraid from him. Afraid के साथ फ्रॉम का यूज नहीं होता है, अफ्रेड के साथ ऑफ का यूज होता है। किसका? ऑफ का। तो why are you afraid of him. अगला क्वेश्चन है I prefer a pen than a pencil. Prefer के साथ मैंने आपको पहले ही बताया था देन का यूज नहीं होता है, टू का यूज होता है। I prefer a pen to a pencil. Clear. अगला क्वेश्चन है आपका mathematics are not an easy subject. Mathematics subject है तो आप इज का प्रयोग करेंगे ना कि आर का। He has been suffering from fever since three days. Three days आपका पीरियड ऑफ द डे है, तो यहाँ पर सिंस के स्थान पर क्या आएगा? For. Period of the time के लिए फॉर का यूज किया जाता है ना कि सिंस का, है ना। पॉइंट ऑफ द टाइम के लिए सिंस का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है he is one of the best man that has ever lived. अब देखो दैट यहाँ पर कंजक्शन है, इससे पहले मैन आया तो मैन के अकॉर्डिंग वर्ब आएगी, और मैन प्लूरल है तो आपका वर्ब भी प्लूरल आएगा हैव, ठीक है। थर्टीन वाला क्वेश्चन है these news have disturbed the peace of mind. तो न्यूज़ का सिंगुलर, सिंगुलर से प्लूरलाइज नहीं होता, न्यूज़ सिंगुलर ही रहती है, तो सिंगुलर रहेगी तो उसका डिटर्मिनर भी सिंगुलर ही रहेगा। तो दीज के स्थान पर दिस हो जाएगा और यहाँ हैव के स्थान पर हैज हो जाएगा। This news has distribute disturb the peace of mind. अगला क्वेश्चन है it is I who is your best friend. It is I who is, who आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, इससे पहले आई आ रहा है, आई के अकॉर्डिंग आपका इज नहीं आएगा, एम आएगा, ठीक है। <coughs> अगला क्वेश्चन है फिफ्टीन वाला, being a cold night I stayed in my house. अब देखिए ये प्रेडिकेट है, इसका सब्जेक्ट आई है, लेकिन इस प्रेडिकेट का कोई सब्जेक्ट नहीं है, तो आप आगे इट लगा सकते हैं। It comma being a cold night I stayed in my house, ठीक है। I am grateful for you. Grateful के साथ फॉर नहीं आता, टू आता है। Grateful to you, grateful to you, clear. अगला क्वेश्चन है there are fine furniture in the house. Furniture का प्लूरलाइज नहीं होता तो वर्ब भी इसकी प्लूरल नहीं आएगी, सिंगुलर आएगी is. There is fine furniture in the house, clear. Eighteen वाला क्वेश्चन है he you and I are friends, are friends. तो इसमें टू थ्री वन का यानी दो सौ इकतीस का नियम फॉलो होगा। तो सबसे पहले आएगा सेकंड पर्सन, फिर आएगा थर्ड पर्सन और फिर आएगा फर्स्ट पर्सन। तो आप लिखेंगे you he and I, you he and I, clear. Sitting on the gate a scorpion stung him. ये मैं पहले भी करा चुका हूँ। देखो इस प्रेडिकेट का सब्जेक्ट स्कॉर्पियन है, लेकिन इस प्रेडिकेट का सब्जेक्ट कोई व्यक्ति होगा, यानी गेट पर बैठे हुए उसे एक बिच्छू ने डंक मार दिया, तो उसे मार दिया ना डंक, और गेट पर भी वही बैठा हुआ था। तो आप इस सेंटेंस को ना पीछे वाले सेंटेंस को पैसिव वॉइस में लिख देंगे। आप कैसे लिखेंगे? Sitting on the gate, gate पर बैठे हुए, he was stung by a scorpion, he was stung by a scorpion, clear. चलिए ट्वेंटी वाला क्वेश्चन है his parents deprived him with all he had. Deprived के साथ ध्यान रखना है, ऑफ का प्रयोग होता है ना कि विद का, ठीक है। तो his parents deprived him of all he had, clear.
अगला क्वेश्चन है आपका, she have sung a song, simple है ये तो, सी सिंगुलर है तो आपका वर्ब भी सिंगुलर ही रहेगा, हैज, ठीक है। God saves me, S A A है यहाँ पर, ई नहीं है, ठीक है, यहाँ पर ए है, S A V S, God saves me. तो आप ऑप्टेटिव सेंटेंस में बनाते हैं ना, जैसे God bless you, God bless you, तो गॉड ब्लेसेज यू नहीं होता है, ब्लेस यू होता है। तो इसी तरीके से यहाँ सेव्स नहीं होगा, सेव होगा, simply God save me, God save me, भगवान मुझे बचाए, ठीक है। The number of invitees are increasing, the number of के साथ हमेशा वर्ब सिंगुलर आती है, ठीक है। और अगर इसी की जगह पे अ नंबर ऑफ दिया हो तो वर्ब हमेशा प्लूरल आएगी, ये आपको ध्यान रखना है। अ नंबर ऑफ के साथ वर्ब प्लूरल आती है और द नंबर ऑफ के साथ वर्ब सिंगुलर आती है, क्लियर। अगला क्वेश्चन है, many a boy were playing in the field. तो आपको याद रखना है मैनी अ और मैनी दो डिटरमिनर होते हैं, एक मैनी अ होता है और एक मैनी सिंपल होता है, ठीक है। तो मैनी अ के साथ तो सिंगुलर नाउन आएगा आपका और सिंगुलर ही वर्ब आएगी, ठीक है। और मैनी के साथ प्लूरल नाउन आएगा आपका और प्लूरल ही वर्ब आएगी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो देखिए मैनी अ बॉय, ये सिंगुलर नाउन दिया हुआ है तो वर्ब भी आपकी सिंगुलर ही आएगी, वॉज, ठीक है। अगला क्वेश्चन है milk is preferable, preferable, prefer, senior, junior, interior, exterior, इन सब के साथ टू का यूज होता है, ठीक है। What are you doing since morning, since morning ये आपका टाइम दिया हुआ है तो आर यू डूइंग नहीं होगा, what have you been, what have you, have you been doing since morning, ऐसे होगा, क्लियर। अगला क्वेश्चन है this news is very good to be true, very good to be true नहीं होगा, too good to be true, too good to be true, यानी यह खबर बहुत ज़्यादा अच्छी है, इतनी अच्छी है कि यह सच नहीं हो सकती, ठीक है। लास्ट वाला क्वेश्चन है sun gives us light and life, तो सन नहीं आएगा, द सन आएगा। यूनिक चीज़ों के साथ द का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये ट्वेंटी एट क्वेश्चन हो गए और आई होप आपको समझ में आ गए होंगे, सिंपल थे सारे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।